straight का मतलब होता है कोई चीज temporary है वो आई और चली गई और trade का मतलब होता है स्वभाव जो वो काफी लंबे समय से है मेनिया और depression जो है इसके विप्रीट क्या होता है उसमे इंसान जो है काफियुद तक organ नहीं होता है जब उसको मेनिया या डिप्रेशन नहीं होता लेकिन जिनको ADHD है उनको बच्पन से होगा और 12-20 साल के उमर के बाद भी ठीक नहीं होगा लगब 60% लोगों के साथ तो ऐसा ही रहता है और वो lifelong रहता है और उसका जो ट्रीटमेंट है वो भी lifelong ही चलेगा नमस्का दोस्तों चाहें हम ना चाहें जितना अबर जी बोलें बट कहीं न कहीं तो Google करने का मन करता ही है खासकर अगर कोई एप्रेशन है खासकर जो confusion होती है एडीएजडी को लेके खासकर अगरेट अधीडीएजगी को लेकि वो मेनिया से ले की मैनिया की सिंटम्स क्या होते हैं पहले हम समझ लेते हैं और अब हम समझ लेते हैं और उनको क्यों ऐसा लगा कि उनको बाइपोलर हो सकता है अब reason क्या होता है दोस्तों कि एक word होता है state और एक word होता है इसको समझना बहुत ज्यादा important है state का मतलब होता है कोई चीज temporary है वो आई और चली गई और ट्रेट का मतलब होता है स्वभाव जो वह काफी लंबे समय से एड्यस्टि जो है वह ट्रेट के के एक वह वह तो में लाइप लॉग रहेगा जिसके लिए उनको ट्रीटमेंट के जुरहत पड़ेगी और अगर वह नहीं भी कराते हैं तो कोई बात नहीं काम तो चलता रहेगा लेकिन कहीं नहीं वैसा काम निंग में यह जो इसके वो capable है तो उनको job को लेके या relationships को लेके या accidents के लेके या addiction के chances जो है वो जब की जो state of mind होता है state of mind जो है मूद disorders के context में यूज किया जाता है कई बर जैसे मेनिया होता है तो मेनिया को करने के लिए मातर साथ दिन चाहिए डिप्रेशन को डाइगनोस करने के लिए मातर दो हफते चाहिए और bipolar disorder को डाइगनोस करने के लिए combination of mania hypomania या depression होना चीज इसके लिए आप हमारे अलड़ी dedicated वीडियो से हैं जो आप देख सकते हैं कि कि bipolar होता हुँ मेनिया क्या होता है या depression क्या होते उनको ऐसा क्यों लगा कि ऊनको bipolar disorder है और specifically उनको कभी-कभी मेनिआ हो जाता है कि जो लक्षन होते हैं वो साथ लक्षन होते हैं जो डिक फास्ट फॉर्मला से याद किया जा सकते हैं और सबसे पहला जो लेक्षणा होता है डी से वो होता है distractibility distractibility या concentrate नहीं कर पाना इसका मतलब एक काम को पूरे कि यह बिना ही दूसरे काम को करना जैसा कि ADHD में भी होता है पर जो अगला selection है वो तो मैच नहीं करता involvement in pleasurable activities involvement in pleasurable activities में मेने में तो इंसान episode के दुरान या state of mind के दुरान कुछ ऐसे अरकते करते हैं जिसको वह पहले नहीं करते हैं या पैसे बहुत ज्यादा खर्च करते हैं या sexuality बढ़ जाती है या खर्चा बढ़ जाता है इस तरह की चीज़े होती है जो कि ADHD में तो नहीं होती कि ADHD में हाँ addiction के chances definitely जादा हो सकते हैं comparatively to general population उसके बाद जो अग्ला अग्ला अग्शन आता है वह आता है ग्रेंडियोज मून मन जो है वह बहुत खोश रहता है अग्ला जो क्राइटीरिया आता है वह होता है एक बात से दूसरी बात पर दीसरी बात पर जैसे distractibility पर behavior था एक काम को पूरे किये बिना ही दूसरे काम पर चले जाना पर जो flight of ideas है उसमें क्या होगा एक विचार आया फिर दूसरा विचार आया फिर तीसरा विचार आया क्योंकि ADHD के मन में जिनको ADHD होता है उनके मन में भी एक के बात दूसरे विचार आते रहते हैं और वो जायद mania नहों rather than ADHD उसके बात आता है increase in activity की पहले जो काम करते थे उससे वह ज्यादा काम करने लगते हैं अब ADHD में तो अगर concentration की problem है तो वह हमेशा ही रहेगी हाइपर activity की problem है तो वह हमेशा ही रहेगी I'mpatient की problem है तो वह हमेशा ही रहेगी जैसे impatient क्या होता है दूसरों की बात में टांगडाना दूसरों बात पूरी नहीं कि इसके बहले भी बीच में बोल पढ़ना अपनी टान के लिए वैट निक रपाना हाइपर एक्टिविटी में क्या होगा हाथों यूँ चलाते रहना कुर्सी पे यूँ हिलते रहना चलने की जगह जो है वह भाग पढ़ना उसके बाद ऐसे लगना जैसे मोटर लगी हुई है कोई भी काम शांती से ने कर पाना अगर वह खेलना खेल भी रहा है या बात भी कर मेनिया का ट्रीटमेंट नहीं भी करेंगे तो वह तीन महीने या उससे कुछ समय में अपने आप ही सेटल हो जाएगा अगर मेडिसिन देंगे तो तो वह 15-20 दिन या एक महीने में भी सेटल हो सकता है लेकिन एडिएजडी में जो चंचलता होगी या हाइपर आक्टिविट करने लगता है डिएजडी में वैसे कम नीज आती इसा नहीं कि कुछ समय के लिए असा होगा फिटी फाटिविटी के ग्राहिए में भी देखा जो पेशन जो है वह बहुत साधा बाते करता है या बहुत जाधा बोलता है लेकिन इसमें क्या पहले इतने जादा नहीं बोलत होते थे लेकिन abdhd में अगर कोई बोलता है वह इसा होगा कुछ समय के लिए दिक्कत आएगी उसके अलावा अब इनटेंशन के क्राइटीरिया में क्या होगा किसी चीज पर सिली मिस्टेक्स करना लंबे समय तक किसी चीज पर इटेंशन दे नहीं पाना उसके बाद चीजों को और रहना अगर कोई बुलाता है तो इस तरह कि अगर एक्टिविटीज होंगी तो वह सारी की जो हैं वह इसके लावा और लिस्ट में complete कर जाता हूं instructions को follow नहीं कर पाना उसके बाद है जो है चीजों को गुमा देना जो उनकी important चीजें कभी यहां रख दी कभी वहां रख दी ध्यान ही नहीं रहा कि कहां रख दी तो वह चीजें जो हैं दिमाग से निकल जाएंगी उसके अलावा भूल जाना या फिर जो है वो credit card की statement जो है आ गई है और फिर भी बिल पे नहीं किया पैसे की भी दिक्कत नहीं थी बट वह मिस आउट हो गया तो यह सारी चीजें जो हैं यह इनटेंशन का कारण हो सकती है अब अब एडिए जो अधिए उसमें जो खास बात है उसमें सकते हैं कि किसी ओध index की ना क्राइटिए उसमें Nigeria की सकता है किसी ओधिटी होसकता है इसी को दोन ही अच सब्सक्रेइब की ब्रॉब्लम आपी है relationship की quality of life नहीं जी पाता जितना वो intelligent या सक्षम होता है मेनिया और depression जो है इसके विपरीद क्या होता है उसमें इंसान जो है काफियत तक normal हो जाता है जब उसको मेनिया या depression नहीं होता बढ़ा कई पर ऐसा होता है कि होगा रोने का मन करेगा उदासी होगी उन चीजों में नहीं लगेगा जिन में पहले मन लगता था minimum डाइग्नॉस करने के लिए दो हफते चाहिए होंगे और कम से कम डिप्रेशन जो है वह एक से दो साल तक भी चल सकता अगर ट्रीट ना करें यूजिली वह छे मिने होते हैं या गला डाइग्नॉस जाते हैं और कि वर उनका बाइपोलर डाइग्नॉसिस बन भी जाता है ऐसा हमारी बुक में भी लिखा हुआ है तो यह बहुत जादा इंपोर्टन्ट है कि किसी भी चीज को डाइग्नॉसिस बनाने से पहले खासकर गूगल से हम में भी सफिशन्ट है कि इन में से नौ में से पांच और नौ में से पांच अगर क्राइटीरिया इंपल्सिविटी या इनटेंशन के प्रेजेंट हैं तो हम क्या जकते हैं कि कि किसी को ADHD है या नहीं और दोनों का ही ट्रीट्मेंट जो है बहुत ही डिफरेंट होगा अगर फैसे बात करेंगे घास कर मेंनिया के बात करेंगे तो उसमें मूड्स डॉलाइजर एक तो और यह यह बहुत ही ज़्यादा है कि प्रॉपर त्रीट्मेंट स्टार्ट करने पहले ही अपना दिमाग लगाने से पहले एक प्रॉपेस्टन को मिल लिए जाए चाहे वह साइक तो आपको comfortable है उनसे आप मिल सकते हैं उसके बाद ही एक diagnosis बनाया जाए तो अगर मैं इसको समराइज करूं तो दोस्तों मेनिया जो है वह एक हफते के बाद ही डाइग्नोस हो सकता है डिप्रेशन जो है वह दो हफते के बाद डाइग्नोस होकता है अगर मेनिया का treatment नहीं भी होगा तो वह 3-6 मीने में ठीक हो जाएगा और अगर डिप्रेशन का treatment नहीं होगा तो भी 6-13 मीने में ठीक हो जाएगा लेकिन जिनको ADHD है उनको बचपन से होगा और 12-20 साल के उमर के बाद भी ठीक नहीं होगा लगब 60% लोगों के साथ तो ऐसा ही रहता है और वह lifelong रहता है और उसका treatment है वह lifelong ही चलेगा और bipolar disorder में भी ऐसा हो सकता है कि एक सिंगल एपिसोड है तो ट्रीट्मेंट जो है वह 6 मीन या एक साल चले और अकर बार-बार होता है तो लंबा चल सकता है बटो बिल्कुल ही डिफरेंट होगा तो दोनों बिल्कुल डिफरेंट डाइग्नॉसिस हैं जो एक प्रफेशनल के पा क्यों ना हम इस पर एक वीडियो बनाएं ताकि लोग जो हैं इसको बारिकी से समझ पाएं तो दोस्तों आज के लिए इतना ही दन्यवाद